AkashDeep ने डेब्यू पर कहर बरपाया, लंच तक भैया इंग्लैंड के बल्लेबाजों को खूब रुलाया। तो यहां पर भारतीय गेंदबाजों का रांची टेस्ट में जलवा देखने को मिला। सबसे खास बात, सबसे अहम बात कि रविंद्र जडेजा आर अश्विन का जलवा हमें नहीं देखने को मिला। उन्होंने अंतिम में थोड़ा सा प्रभावित जरूर किया, लेकिन जिस गेंदबाज ने कहर बरपाया वो रहे Akash Deep. इनका डेब्यू मुकाबला था। पहले तो अपने दूसरे ओवर में ही जैक क्रॉली को उन्होंने बोल्ड मारा, लेकिन किस्मत उनके साथ नहीं रही और नो बॉल साबित हो गया। लेकिन उसके बाद Akash Deep ने यहां पर दिखाया कि उनके अंदर क्या काबिलियत है, क्या हुनर है, क्या जज्बा है, क्या जोश है, क्योंकि एक लगातार अपने डेब्यू मुकाबले में सात ओवर कराना, उससे भी बड़ी और खास बात कि अपने कप्तान का विश्वास जीतना मोहम्मद सिराज के रहते हुए भैया लगातार सात ओवर की गेंदबाजी करना, ये अपने आप में दिखाता है कि Akash Deep ने पहले ओवर से ही जी जान फूंक दिया था। बढ़िया टप्पे पे गेंदबाजी कर रहे थे, दोनों ओपनरों को परेशान कर रहे थे और कप्तान रोहित शर्मा उनके ऊपर पहले ही डेब्यू मुकाबले में भरोसा जताते हुए दिख रहे थे। तो Akash Deep ने लंच सेशन तक एक नहीं, दो नहीं, बल्कि कुल तीन विकेट अपने नाम किए हैं, वो भी बड़े-बड़े दिग्गजों का सफाया किया। अगर हम Akash Deep के स्पेल पर नजर डालें तो गुरु सात ओवर में मात्र 24 रन खर्च करना, और किस अपोनेंट के सामने, बैज बॉल अपोनेंट के सामने जो ताबड़तोड़ अंदाज से खेलना पसंद करता है, वहां पर उनके रन गति पर लगाम लगाना, अंकुश लगाना और फिर विकेट निकालना भैया काबिलियत दिखाता है। हिट the deck गेंदबाज हैं और रोहित शर्मा को पता था कि इस पिच पर Akash Deep की ये जो क्वालिटी है वो कारगर साबित होगी, जिस वजह से आवेश खान को स्क्वाड से बाहर किया गया, Akash Deep को बुलाया गया, डेब्यू कराया गया और वो तुरुप का इक्का लंच सेशन तक भारतीय टीम के लिए साबित हो चुके हैं। तीन विकेट उन्होंने निकाला। अगर विकेटों पे उनके ध्यान दे तो जैक क्रॉली को पहले दूसरे ओवर में ही बोल्ड मार दिया था, नो बॉल हुई, लेकिन अंत में जाते जाते जैक क्रॉली को एक बार अपना फिर से शिकार बनाया। उसके बाद भैया डकेट को एल, कॉट कराया और ओली पोप को एलबीडब्ल्यू कराया। तो ये जो तीन अहम विकेट निकाले, जिसकी वजह से भारतीय टीम लंच सेशन में इंग्लैंड के ऊपर दबदबा अपना बनाकर रखा हुआ है। अगर हम इंग्लैंड के स्कोर कार्ड पर नजर डालें तो 112 रन पांच विकेटों के नुकसान पर। यहां पर क्रॉली ने 42, डकेट ने 11, ओली पोप ने 0, रूट के नाम 16 रन बल्लेबाजी कर रहे हैं, बेस्टो ने 38, स्टोक्स 3 बनाकर आउट हो गए। भैया मुकाबला पूरी तरीके से भारत के फेवर में आ चुका है। अब यह देखना दिलचस्प रहेगा कि कितना जल्दी भारतीय टीम के गेंदबाज इंग्लैंड की इस पारी को समेटते हैं। Akash Deep के नाम तीन, जडेजा के नाम एक, अश्विन के नाम एक, सिर्फ और सिर्फ मोहम्मद सिराज अभी तक विकेटलेस गए हैं। तो बेहतरीन लंच सेशन गया है। मिलते हैं आपसे अगली रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।